परिचय पिता जी, ये पार्क तो बहुत ही सुन्दर है, यहाँ पर आनंद लेने के लिए बहुत से जूले और राउंड्स हैं, मेरे मित्र भी तती दिन यहाँ आते हैं मुझे पता था कि तुम्हें ये पार्क अवश्य पसंद आएगा, इसलिए आज में तुम्हें यहाँ लेकर आया हूँ धन्यवाद पिता जी बहुत अच्छी बात है अच्छानक भूकम पा जाता है क्या तुम ठीक हो बेटा? हाँ पिता जी, मैं ठीक हूँ क्या मैं आपसे कुछ पूछ सकता हूँ? हाँ, हाँ, बिल्कुल भूकम कैसे आते हैं? और ये इतने अधिक विनाशकारी कैसे हो जाते हैं? बेटा, जब पित्वी के भीत्री भाग में चट्टाने के सकती हैं, तो उनके कारण भूकम पाते हैं इस अचानक होने वाली गत्यक के कारण आघात तरंग पृष्ट पर आती हैं, ये तरंगे पृथ्वी के पृष्ट के अनुदिश चलती हैं और बहुत क्षती पहुँचाती हैं जी पिता जी, अब मुझे समझ में आ गया और मैं इन तरंगों के विशे में और जानना चाहता हूँ ठीक है वेटा, मैं तुम्हें बताऊंगा बच्चों, आज हम तरंगों के विशे में और पढ़ेंगे उद्देश्य इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे तरंग गती को परिभाशित करना अनुप्रस्थ और अनुदैर्थित तरंगों में अंतर स्पष्ट करना प्रगामी चाल में विस्थापन संबंध का मुल्यांकन करना प्रगामी तरंग की गती की गणना करना, तरंगों के अतिव्यापन को समझना, तरंगों के परावर्तन के विशे में जानना, आप्रगामी तरंगों को परिभाशित करना, स्पंदों को समझना, डौपलर प्रभाव का विशलेशन करना, परिभाशा तरंगों के द्वारा बिना तरविकी आयतंचाल के उर्जा का इस्थानांतरण संभव होता है। दूसरे कण में पहुँचाई जाती है। एक पत्थर का पानी में गिरना, एक लड़के का किसी से बात करना। भूकंप ये तरंग गती के कुछ उधारण है। इस पार्ट में हम यांतरिक तरंग गती के विशे में पढ़ेंगे। इन तरंगों को प्रत्यास्थ तरंगें भी कहते हैं अनुप्रस्थ और अनुदेर्थ तरंगें। अनुप्रस्थ तरंग वो तरंग होती है जिसमें माध्यम के सभीकन अपनी माध्य सामयावस्था पर तरंग संचरण की दिशा के अभिलंबवत दिशा में सरल आवर्ती गती करते हैं। अनुदेर्थ तरंग गती वो तरंग गती होती है जिसमें माध्यम के प्रतककन तरंग संचरण की दिशा के अनुदिश अपनी माध्य स्थितियों पर सरल आवर्त गती करते हैं। आईए अनुप्रस्थ तरंगों और अनुदेर्थ तरंगों में अंतरसंजें। एवं द्रोनियों यानि गर्तों के रूप में गमन करती हैं। तरंगें किसी भी माध्यम में बन सकती हैं। जब अनुप्रस्थ तरंगें संचरित होती हैं, तो माध्यम में कोई भी दाप परिवर्तन नहीं होता है। परन्तु जब अनुदेर्थ तरंगें संचरित होती हैं, तो माध्यम में दाप परिवर्तन होता है। अनुप्रस्थ तरंगें एक जया वक्र द्वारा सीधे निरूपित की जा सकती हैं। अनुदेर्थ तरंगें एक जया वक्र द्वारा केवल अप्रत्यक्ष रूप से निरूपित की जा सकती हैं। अनुप्रस्थ तरंगें द्रूवी क्रित की जा सकती हैं, जबकि अनुदेर्थ तरंगें द्रूवी क्रित नहीं की जा सकती हैं। प्रगामी चाल में विस्थापन संबंद। प्रतेक्षण में विस्थापन समय फलन उस इक्षण पर तरंग की आकृती बताता है। ये उस अवस्थिती पर माध्यम के निर्माना की गती का भी वणन करता है। जया वक्रिये संचरित होती तरंग को निम्ना नुसार वणनित किया जा सकता है। Y पराबर A sin K X घटा ओमेगा T जहां Y पराबर स्थिती X और समय T के फलन के रूप में विस्थापन है। A बराबर तरंग का आयाम। ओमेगा बराबर तरंग की कोण ये आवरित्ती। के बराबर कोण ये तरंग संख्या। आयाम ए माध्यम के निर्मानकों का उनकी सामय वस्था से अधित्तम विस्थापन प्रदशित करता है। ये तरंग का आयाम कहलाता है। तरंग देर्थ समान कला वाले दो बिंदुओं के बीच नियुनतम दूरी तरंग का तरंग देर्थ कहलाती है जिसे प्राया लेमला दौरा निरूपित किया जाता है। सरलता के लिए हम कह सकते हैं कि किसी तरंग में दो क्रमिक तुंगों या द्रोडियों के बीच की दूरी तरंग तैर्थ होती है। आवर्थकाल तरंग के दोलन का आवर्थकाल वो समय होता है जो एक एलिमेंट एक पूर्ण दोलन पूरा करने में लेता है। एक संचारित तरंग की चाल। सभी प्रगामी तरंगों के लिए एक समान संबंध निम्न रूप में व्यक्त है। वी पराबर लेमला बटे टी। माध्यम के किसी निर्मान त्वारा एक पूर्ण दोलन है तू अविक्षित समय में तरंग पैटन तरंग के तरंग देर्थ के बराबर दूरी तै करता है। तानित डोरी पर एक अनुप्रस्थ तरंग की चाल। माना कि एक डोरी को दो द्रण टेकों के बीच ताना गया है। यदि डोरी को चुटकी से खींचते हुए थोड़ा फिस्थापित किया जाता है, तो डोरी की लंबाई के अनुदिश एक निश्चित वेक के साथ एक का वेक डोरी के तनाव और द्रविमान प्रती इकाई लंबाई पर निर्भर करता है। तानित डोरी पर संचरण करने वाले वेक शोप का वेक निम्ना अनुसार व्यक्त है। सी बराबर वर्गमोल टी पटे म्यू जहां टी बराबर डोरी में तनाव। म्यू बराबर द्रविमान प्रती इकाई लंबाई। अब एक सिरे पर स्थिर की गई डोरी के दूसरे सिरे पर एक भार लटकाते हुए इसे तानित किया जाता है। डोरी में तनाव डोरी के प्रतियस्थता गूं और जड़त्व से संबंदित है। तानित करने पर वेग निम्न रूप में व्यक्त होता है। सी बराबर वर्ग मूल टी बटे पाई आर वर्ग रोब जहां आर बराबर डोरी की तृच्या, रो बराबर समगरी का घनत्व, एक अनुदैर्द तरंग की चाल, एक अनुदैर्द तरंग के संचरन का वेग माध्यम की प्रत्यास्थता तथा घनत्व पर निभर करता है। तरंग वेग पराबर वर्ग मूल प्रत्यास्थ मॉडुलस बटे घनत्व तरंगों के अध्यारोपन का सिध्धांत तरंगों के अध्यारूपन के सिध्धान्द के अनुसार माध्यम में किसी बिंदू पर एक साथ कारी करने वाली तरंगों के कारण विस्थापन उनमें से प्रतेक द्वारा प्रिथक रूप से कारी करने के कारण विस्थापन साधिशों का सधिश्योग होता है आईए एक उधारन देखें एक दूसरे के निकट आते दो इस्पंदों पर विचार करें जब इस्पंद एक दूसरे को पार करते हैं तो वे संयुक्त होकर एक परिणामी इस्पंद बनाते हैं एक दूसरे को पार करने के बाद विप्पुना इस तरह सौतंत्र रूप से गमन करने लगते हैं जैसे कुछ ना हुआ हो इससे तरंगों के अध्यारोपन की निम्न तीन महतपून स्थितियों का पता चलता है समान आवरिती की दो तरंगें समान वेक के साथ समान दिशा में चलती है इससे तरंगों के व्यक्तिकरण की घटना होती है सद्रिश्य आवरित्यों तथा आयामों वाली दो तरंगें विप्रेती दिशाओं में समान चालों से एक यही पत के अनुदिश गमन करती है इससे आप्रगामी तरंगें उत्पन होती है अल्प भिन आवरित्यों वाली दो तरंगें समान वेक के साथ समान दिशा में चलती है इससे विस्पन्दों की परिगटना होती है तरंगों का परावर्तन जब कोई तरंग किसी द्रण परिसीमा से टकराती है तो ये पूनता परावर्तित हो जाती है और यदि परिसीमा द्रण नहीं है तो आपतित तरंग का एक भाग परावर्तित हो जाता है और कुछ भाग दूतिय माध्यम में पारगमित हो जाता है आईए एक उधारण देखें एक स्पंद एक दानित डोरी के अनुदिश गमन करता है और परिसीमा त्वारा परावर्तित हो जाता है परावर्तित तरंग की आकृति आपतित स्पंद के समान होती है किन्तु परावर्तन होने पर इसकी कला में 180 डिक्री परिवर्तन हो जाता है ऐसा इसलिए होता है क्यूंकि परिसीमा दिर्ण है और परिसीमा पर हर समय विक्ष्योप का विस्थापन शुन ही होता है जब परिसीमा नहीं होती तो परावर्तित तरंग की आकृती और कला आपतित तरंग के समान होती है स्थेतिक आप्रगामी तरंगे विप्रेद दिशाओं में कमन करने वाली दो एक समान प्रगामी तरंगों के अध्यारोपन त्वारा निर्मित परिडामी तरंग आप्रगामी तरंग कहलाती है प्रस्पंद कुछ बिंदूओं पर विस्थापन और बिंदू की अपेक्षा सदैव अधिक्तम होता है ये बिंदू अधिक्तम आयाम के साथ कमपन करते हैं और प्रस्पंद कहलाते हैं दो क्रमिक प्रस्पंदों के बीच की दूरी लेमला बटे दो होती है निस्पंद कुछ बिंदूं पर विस्थापन सदैव शून होता है ये बिंदू जो सदैव स्थेतिक रहते हैं निस्पंद कहलाते हैं दो क्रमिक निस्पंदों के बीच की दूरी लेमला बटे दू होती है ये प्रेक्षित किया गया है कि एक निस्पंद और निकटस्थ प्रस्पंद के बीच की दूरी लेमला बटे चार होती है विस्पंदें जब लगभग समान अवृत्ती तथा समान आयाम की दो ध्वनिया एक साथ उत्पन होती हैं तो परिडामी ध्वनी में एकांतर उचिस्थ और अलपिस्थ होते हैं नियमित अंतरालों पर ध्वनी का एकांतर उतार चड़ाओ होने की ये परिखटना विस्पंदें कहलाती है आईए एक उधारन देखें दो सन्नादी तरंगे हैं जिन में से एक की आवरित्ती बारा हर्ट्स और दूसरी की आवरित्ती दस हर्ट्स है जब वे एक दूसरे पर अध्यारोपित होती हैं तो वे दो हर्ट्स आवरित्ती की विस्पंदें उत्पन्ने करती हैं प्रती सेकेंड सुनी जाने वाली विस्पंदों की संख्या विस्पंद आवरिती कहलाती है। विस्पंदें के वल तब सुनी जाती हैं जब दो ध्वनी कारी निकायों की आवरित्यों में अंतर दस से अधिक नहीं होता। ऐसा श्रवन नरंतर्ता के कारण होता है। प्रतिक तीव रिध्वानी से अगली तीव रिध्वानी तक का समय एक विस्पंद काल कहलाता है, उधारण. आईए विस्पंद का एक उधारण देखें. एक साथ बजाए जाने पर एक ट्यूनिंग फोर्क और एक वायूस्थंब एक क्यावन डिग्री से ल्सिएस पर एक सेकेंड में चार विस्पंदें उत्पन करते हैं. आईएिसका हल देखें. जब वायूस्तंब का तापमान कम किया जाता है तो वायूस्तंब में ध्वनी की चाल कम हो जाती है। चुंकि V बराबर U बटे लेमला इसलिए V घड़ता है। चुंकि निम्नतर तापमान पर विस्पंद प्रती सकेंड की संख्या कम है। इसलिए हम ये निशकर्श निकालते हैं कि वायूस्तंब की आवरित्ती टूनिंग फॉर्ग की आवरित्ती से अधिक है। माना टूनिंग फॉर्ग की आवरित्ती V है तो 51 डिग्री सेल्सियस पर वायूस्तंब की आवरित्ती N जमा चार। सोलर डिग्री सेल्सियस पर वायुस्तंभ की आवरित्ती एन जमा एक। दिये गए मानों की गरना करने पर हम पाते हैं कि ट्यूनिंग फॉग की आवरित्ती पचास हार्ट्स है। डॉपलर प्रभाव ध्वनी का सुरोथ, प्रेक्षक तथा माध्यम की आपेक्षिक गती में होने पर ध्वनी की आवरित्ति में आभासित होने वाला परिवर्टन डॉपलर प्रभाव कहलाता है। आईए विभिनส्थितियों में ध्वनी की आभास्या आवरित्ति पर चरचा करें। इस्थिती एक, सुरोद गतिशील, प्रेक्षक स्थेर, माध्यम स्थेर, माना की सुरोद और प्रेक्षक को वी दूरी से प्रथक किया गया है, जहां वी ध्वनी का वेग है, माना की सुरोद से उससर्जित ध्वनी की आवरित्ती नियो है, अब सुरोद प्रेक्षक की ओर वी गर्णा करने पर हम पाते हैं कि इसलिए चूंकि ध्वानी का स्रोध प्रेक्षक की ओर पढ़ता है, इसलिए आभासी आवरिती न्यू डैश वास्तविक आवरिती न्यू से अधिक हो जाती है. यदि स्रोध प्रेक्षक से दूर जा रहा है, तो आभासी आवरिती निम्न द्वारा व्यक्त होगी. न्यू डैश बराबर वी बटे वी प्लस वी अस गुणे न्यू. स्थिती दो, प्रेक्षक गतिशील, स्रोध स्थिर, माध्यम स्थिर. प्रेक्षक स्रोध की ओर वी नौट वेक से चलता है. एक सेकेंड में प्रेक्षक वी जमा वी नौट दिग स्थान खिरने वाली तरंगें प्राप्त करता है. एकाई दूरी में तरंगों की संख्या बराबर न्यू बटे वी. वी जमा वी नौट दूरी में तरंगों की संख्या बराबर न्यू गुणे वी जमा वी नौट बटे वी आभासी आवरित्ती. न्यू डवल डैश बराबर वी जमा वी नौट बटे वी गुणे न्यू. यदि प्रिक्षक स्रोट से दूर जा रहा है तो आभासी आवरित्ती निम्न द्वारा व्यक्ते होगी. न्यू डवल डैश बराबर वी घटा वी नौट बटे वी गुणे न्यू. इस्थिती तीन. जब स्रोट और प्रिक्षक दोनों ही एक दूसरे की ओर गतिशील हैं तो आभासी आवरित्ती निम्न द्वारा व्यक्ते होगी. न्यू डवल डैश बराबर वी जमा वी नौट बटे वी घटा वी अस गुणे न्यू. व्यांत्रिक तरंग सामगरी माथ्यम में उत्पन्न विक्षोब होता है, जो अपनी स्वयम की प्रकृती में किसी परिवर्तन के बिना एक नियत चाल के साथ माथ्यम में गमन करते हुए उर्जा और सम्वेग इस्थानांद्रित करता है। प्रवाह की दूरी और हवधी की लंबाई यानि निर्खात इसका निर्धारन करते हैं कि लहर कितनी बड़ी होगी। तूफानों के समय निम्नवायुताब तथा अभी तटिये पवने एक तूफान प्रोतकर्ष यानि महोरमी उत्पन कर सकते हैं जो तटपर जलिस्तर को समाने समुद्रिस्तर से अनेक मीटर उचा उठा सकता है। तरंग गती को विक्षोप के एक प्रकार के रूप में परिभाशित किया जा सकता है जो माध्यम के कड़ों की उनकी माध्य स्थितियों से दोहराए जाने वाले आवर्थी कमपनों के कारण होता है। अनुप्रस्थ तरंग वो तरंग होती है जिसमें माध्यम के सभी कण अपनी माध्य सामे आवस्था पर तरंग संचरण की दिशा के अभी लंब वद दिशा में सरल आवर्थी गती करते हैं। अनुदेर्थ तरंग गती वह तरंग गती होती है, जिसमें माध्यम के प्रिथककन, तरंग संचरण की दिशा के अनुदिश अपनी माध्य स्थितियों पर सरल आवर्थ गती करते हैं। तरंग देर्थ समान कला वाले दो बिंदूओं के बीच निवनतम दूरी तरंग का तरंग देर्थ कहलाती है। विपरेद दिशाओं में कमन करने वाली दो एक समान प्रगामी तरंगों के अध्यारोपन द्वारा निर्मित परिणामी तरंग हा प्रगामी तरंग कहलाती है। नियमित अंतरालों पर ध्वनी का एक आंतर उतार चड़ाओ होने की ये परिखटना विस्पंदें कहलाती है। झालों परिदें कहलाती है। ड्रगामी तरंग है। झालों परिखटना विस्पंदें कहलाती है।